नमस्कार दोस्तों, मैं हूं किशन लाल और आप देख रहे हैं RJ Kishan education YouTube channel. जल्दी से सभी विद्यार्थी लाइव हो जाएगा। सुबह के ग्यारह बज चुके हैं। जैसा कि आप सबको मालूम है, सुबह दस बजे और ग्यारह बजे हमारी टॉपिक वाइज और सिलेबस वाइज क्लास लग रही है। इंडियन आर्मी की तैयारी करने वाले प्रत्येक विद्यार्थी के लिए ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि पहले हम इसमें लेंगे mock test. Indian army GK का मॉक टेस्ट होगा पहले, उसमें आप चेक कर पाते हैं आपके कितने क्वेश्चन राइट होते हैं। और फिर हम अंतिम में बात करेंगे प्रमुख व्यक्तियों के उपनाम। आप सबको पता है एग्जाम में उपनाम से संबंधित काफ़ी बार क्वेश्चन आ चुका है, तो जल्दी से सभी एक बार लाइव आ जाइएगा। ग्यारह बज चुके हैं, जैसा कि आप सबको पता है हमेशा की बात है, आज भी हमारी क्लास होगी। और सुबह दस बजे मैथ की क्लास हुई थी, प्रतिशतता का भाग एक करवाया था, यदि वो भी नहीं देखा तो जरूर देखिएगा जाकर। चलिए दोस्तों, बिना देरी की आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जो भाई चैनल पर नया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ लगती है लाइव क्लासें रोजाना। चलिए दोस्तों, सभी को जय हिंद, राम राम, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माँ शारदे। सभी एक साथ मिलकर क्लास को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी लाइक और शेयर कर दिए होंगे। चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। आप टेलीग्राम पर भी हमसे जुड़ जाइए, ये नाम सर्च करना है, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करके नाम यही लिखना और उसमें हमारे लोगो वाला जो चैनल लिखे उसमें ज्वाइन हो जाना। आपको बिल्कुल फ्री में वहाँ पीडीएफ जो क्लास लगती है उसकी डेली पीडीएफ वहाँ मिलती रहती है। चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, मॉक टेस्ट आ गया आपकी स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, बुल आई शब्द किस खेल से संबंधित है? तो बुल आई शब्द आप सबको पता है किस खेल से संबंधित है। जल्दी से सभी विद्यार्थी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। तो बुल आई शब्द आप सबको पता है जो निशानेबाजी से संबंधित है। किससे संबंधित है दोस्तों? निशानेबाजी, यानी आपका ऑप्शन नंबर क्या राइट होगा, बी राइट होगा। काफी सारे विद्यार्थियों ने लाइव चैट में जवाब भी दे दिए। अब बात कर लेते हैं, आपको पता है क्रिकेट का जन्मदाता देश कौन सा है, वो आपको कमेंट करके बताना है। काफी सारे विद्यार्थियों ने लाइव चैट में जवाब भी देने शुरू कर दिए, तो आप बताना क्रिकेट का जन्मदाता देश कौन है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है दो। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन क्या है, पृथ्वी के प्राकृतिक उपग्रह। तो आप सबको बताना चाहिए प्राकृतिक का मतलब हुआ जो प्रकृति का हम बात करें, यानी आपको बताना है पृथ्वी के उपग्रह कितने हैं। जो हम बात करें प्राकृतिक बात करें तो आपको पता होगा प्राकृतिक पृथ्वी के एक ही उपग्रह है। कितना उपग्रह है? एक। और एक कौन है जल्दी से कमेंट करके बताएगा, तो आप सबको पता होना चाहिए चंद्रमा है। कौन है दोस्तों? एक उपग्रह है पृथ्वी के, वो भी कौन है? चंद्रमा है। तो आप सबको पता होना चाहिए चंद्रमा है जो पृथ्वी का क्या है, प्राकृतिक उपग्रह। नोट कर लीजिएगा।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने तीन, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। देखते हैं कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। क्वेश्चन क्या है, चीन और भारत के बीच रेखा स्थित है। तो आप सबको पता होगा चीन और भारत के बीच है वो मैकमोहन रेखा है। कौन है दोस्तों? मैकमोहन रेखा है, वो भारत और चीन के मध्य स्थित है। अब बात कर लेते हैं रेड क्लिफ रेखा है वो भारत और पाक के बीच है। काफी बार एग्जाम में आ भी चुका है। तो भारत और पाक के बीच की रेखा क्या है? रेड क्लिफ रेखा है, ये भी नोट कर लीजिएगा। भारत पाक के बीच की रेड क्लिफ रेखा है। और कमेंट करके बताइएगा डुरंड रेखा कहाँ है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। तो आप सबको ये पता होना चाहिए मैकमोहन रेखा है वो भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा है और भारत और पाक के बीच की क्या है? रेड क्लिफ रेखा है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन के सामने है। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। सबसे अधिक ताप वाला ग्रह कौन सा? आप सबको पता होगा सूर्य के नजदीक ग्रह की बात करें तब तो आपको करना है बुध। बुध क्या है? नजदीक है, नोट कर लीजिएगा। सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन है? वो है बुध। जबकि ताप वाला ग्रह ग्र, गर्म ग्रह की बात करें तो वो है शुक्र। कौन है दोस्तों? शुक्र है, नोट कर लीजिएगा। ये पृथ्वी हम बात करें सूर्य के नजदीक ग्रह में एक नंबर पे बुध है और दो नंबर पे कौन है? दो नंबर पे सूर्य के नजदीक ग्रह की बात करें तो वो शुक्र है और सबसे गर्म है वो शुक्र है। ध्यान कर लीजिएगा, आप बुध करके आ जाते हैं काफी सारे विद्यार्थी क्योंकि नजदीक देख के सूर्य के, तो ये नोट कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं, यदि हम बात करें पृथ्वी की भगिन या कहें पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है, वो भी शुक्र को कहा जाता है। सबसे बड़ा ग्रह आपको पता होना चाहिए बृहस्पति है और सबसे छोटा क्या है? बुध है, ये भी नोट कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर पांच आपकी स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। भारत की सबसे ऊंची चोटी है, तो जल्दी से सभी विद्यार्थी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। यदि हम बात करें भारत की सबसे ऊंची, पहले बात कर लेते हैं विश्व की कौन है, तो विश्व की एक नंबर पे चोटी की बात करें तो वो है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट आप सबको पता है कहाँ है? नेपाल में। माउंट एवरेस्ट है वो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, तो ये भी नोट कर लीजिएगा एवरेस्ट। इसकी ऊंचाई कितनी है जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई आपको पता होना चाहिए कितनी है, जल्दी से बताइएगा। इक्यासी सौ अड़तालीस कितनी है? इक्यासी सौ अड़तालीस मीटर है। कितनी है? इक्यासी सौ अड़तालीस मीटर है इसकी ऊंचाई है माउंट एवरेस्ट की। अब बात कर लेते हैं, आपको पता होगा कंचनजंगा की ऊंचाई कितनी है। चलिए मैं थोड़ी ऊंचाई इनकी लिख देता हूँ। तो कंचनजंगा की ऊंचाई आपको पता होना चाहिए पचासी छियासी है। कितना? पचासी छियासी हम बात करें मीटर है। कितनी है मीटर। और एक और आपको पता है K two Godwin Austen, K two Godwin Austen, ठीक है, इसकी ऊंचाई कितनी है ये भी आप नोट कर लीजिएगा। एग्जाम में कई बार इनकी ऊंचाई भी आ सकती है। तो इनकी ऊंचाई है छियासी ग्यारह, कितनी है? छियासी ग्यारह मीटर। अब बात कर लेते हैं, यदि हम बात करें विश्व में प्रथम स्थान पे आपको पता ये, और विश्व में दूसरे स्थान पे बात करें तो ये है, और तीसरे ऊंची चोटी की बात करें तो ये है। अब बात कर लेते हैं भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। तो यदि बात करें तो आप सबको पता होना चाहिए जो के टू गॉडविन ऑस्टिन है वो आपको पता है वैसे तो भारत की ऊंची चोटी मान सकते हैं, लेकिन वो कहाँ है आप बता सकते हैं कहाँ है वो? पीओके में। कन हम बात करें के टू गॉडविन ऑस्टिन है वो पीओके में, यानी कश्मीर है। हम बात करें जो पाक अधिकृत कश्मीर है वहाँ है, तो इसलिए आपको पता है यह ऊंची चोटी नहीं मान सकते। आपको पता है ये पाक अधिकृत कश्मीर में है। तो आपको पता है वैसे यदि ऑप्शन में आपको कंचनजंगा नहीं मिले तब तो आपको पता है के टू गॉडविन ऑस्टिन हमें करना पड़ेगा, लेकिन यदि आपको ये कंचनजंगा मिल रहा है तो इसका मतलब भारत की ऊंची चोटी की बात करें आपका क्या होगा, कंचनजंगा होगा। और वैसे आपको कंचनजंगा ऑप्शन में नहीं दे के टू गॉडविन ऑस्टिन दे तो वो भी कर सकते हैं। वैसे देखे तो ये के टू गॉडविन ऑस्टिन भी है, तो ये आप जानकारी थोड़ी सी ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, ये नॉर्मल से क्वेश्चन है, इनकी ऊंचाई जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि ऊंचाई से क्वेश्चन कई बार आ जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने लेते हैं। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? वायुसेना दिवस यानी एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। तो वो मनाया जाता है आठ अक्टूबर को, यानी आपका ऑप्शन नंबर क्या राइट होगा, बी राइट होगा। काफी सारे विद्यार्थी लाइव चैट में जवाब भी दे दिए। और हम बात करें थल सेना दिवस या कहें सेना दिवस, थल सेना दिवस की बात करें तो वो कब मनाया जाता है? आपको पता होना चाहिए पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? काफ़ी बार एग्जाम में पीछे उन्नीस जनवरी वाले एग्जाम में आया था, क्योंकि उनको पता था कि पंद्रह जनवरी अभी गई थी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं, यदि हम बात करें जो नौसेना दिवस होता है वो कब मनाया जाता है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। तो नौसेना दिवस है वो मनाया जाता है चार दिसंबर को। कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को मनाया जाता है। तो ये आप दिवस ध्यान रखिएगा, काफ़ी बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है। आप सबको पता होगा छब्बीस जनवरी को क्या मनाया जाता है और पंद्रह अगस्त को क्या मनाया जाता है। पंद्रह अगस्त को तो मनाया जाता है स्वतंत्रता दिवस, क्योंकि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत स्वतंत्र हुआ था। और गणतंत्र दिवस मनाया जाता है छब्बीस जनवरी, क्योंकि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा भारत का संविधान लागू हुआ था। भारत के संविधान बनाने में आप सबको पता है दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन लगे थे। कितने? दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन लगे थे। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। कोणार्क मंदिर किस राज्य में? अब बात कर लेते हैं, आपको पता होगा सूर्य मंदिर है वो कोणार्क में। कहाँ है सूर्य मंदिर? किस मंदिर की बात करें? सूर्य मंदिर की बात करें या किस मंदिर की बात करें? सूर्य मंदिर की। तो आपको पता है कोणार्क कहाँ है? आपको पता है उड़ीसा में। कहाँ? उड़ीसा, उड़ीसा नहीं उड़ीसा कर लेना, ठीक है, उड़ीसा में है। कोणार्क मंदिर की बात करें वो आपको पता होना चाहिए कहाँ है दोस्तों, उड़ीसा में। काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है कि सूर्य मंदिर कहाँ है, ऑप्शन में देता है कोणार्क, तो ये इतना भी दे सकता है, ये आपको राज्य पूछे तो उड़ीसा, ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ का। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। क्या बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो बांग्लादेश की मुद्रा आप सबको पता होना चाहिए क्या है, टक्का है। ऑप्शन नंबर आपका क्या राइट होगा, ए राइट होगा। अब बात कर लेते हैं रुपया है, वो आपको पता है भारत की भारत की क्या है, मुद्रा है। भारत की मुद्रा क्या है, रुपया, क्योंकि मुद्रा और राजधानी से क्वेश्चन काफी बार आ जाता है। अब बात कर लेते हैं, आपको पता होना चाहिए जापान की मुद्रा क्या है, येन है। जापान की मुद्रा क्या आप नोट कर लीजिएगा, जापान की येन है, आपको पता होना चाहिए। हम बात करें उगते हुए सूर्य का देश जापान को कहा जाता है। डॉलर हम बात करें तो अमेरिका की और भी काफ़ी सारे की है, डॉलर किसकी, अमेरिका के हम कह सकते हैं। तो ये मुद्रा और राजधानी आपको पता होना चाहिए। जैसे बांग्लादेश की राजधानी क्या आपको पता होना चाहिए, ढाका है। बांग्लादेश की राजधानी क्या है, ढाका है। और जापान की राजधानी आप सबको पता होगा टोक्यो है। आपको पता होगा जो 2020 में ओलंपिक होने वाला था, 2021 में वो कि टोक्यो जापान में आयोजित किए जाएंगे। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, ये क्वेश्चन आपके समझ में आ गया होगा। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन के सामने लेते हैं। जल्दी से सभी विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर नौ का भी जल्दी से जवाब देने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान के निर्माता थे। तो आप सबको बताना चाहिए भारतीय संविधान के निर्माता थे Bhimrao Ambedkar, B R Ambedkar. Note कर लीजिएगा। जो संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी कौन थे, भीमराव अंबेडकर थे। तो क्वेश्चन कैसे भी आ जाए आपको ध्यान रखना है। पंडित जवाहरलाल नेहरू थे भारत के प्रथम, हम बात करें तो वो क्या थे, प्रधानमंत्री थे। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने दस दस जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। हमारा राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो आप सबको पता होगा हमारा राष्ट्रीय खेल क्या है, हॉकी है। यानी आपका ऑप्शन नंबर क्या राइट होगा, बी राइट होगा। काफी सारे विद्यार्थी लाइव चैट में जवाब भी दे रहे। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपकी स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, काफी बार आ चुका है। भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? यानी तीनों सेनाओं का, सशस्त्र सेनाओं का, यानी हम बात करें सर्वोच्च कमांडर की बात करें तो होता है आपका ऑप्शन नंबर इसमें डी राइट होगा, राष्ट्रपति। नोट कर लीजिएगा, तीनों सेनाओं या कहे सर्वोच्च कमांडर की बात करें तो राष्ट्रपति होता है। कौन होता है? क्योंकि यहाँ सीधा लिखा है सेना, तीनों सेनाओं की बात करें, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, राष्ट्रपति होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बारह आपकी स्क्रीन के सामने है। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। क्या है, निम्न में से केंद्र शासित प्रदेश है। तो आप सबको पता होगा जो जम्मू है वो हाल ही में क्या बना है, केंद्र शासित प्रदेश बना है। जम्मू क्या बना है, जम्मू और लद्दाख आपको पता होना चाहिए केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया है, जिनसे आपको पता है जम्मू में जो धारा तीन सौ सत्तर थी उनको हम बात करें तो हटाकर। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर तेरह आपकी स्क्रीन के सामने, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। क्या है, दमन और द्वीप की राजधानी क्या है? तो आप सबको पता होगा दमन द्वीप की राजधानी है वो है दमन। क्या है दोस्तों? दमन, यानी ऑप्शन नंबर आपका क्या राइट होगा? ए राइट होगा। चलिए दोस्तों आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यहाँ से काफी सारे क्वेश्चन आपके आ भी चुके हैं। निम्न में से किस शहर में इस्पात संयंत्र नहीं है? नहीं है बताना आपको पता है, तो आपको पता होना चाहिए बोकारो में तो है, राउरकेला में, राउरकेला में भी है और दुर्गापुर में भी है। तो इसका मतलब नहीं की बात की तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट होगा? आपका ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। हम बात करें भारत का उद्यान किसे कहा जाता है? बेंगलुरु को कहा जाता है। यह भारत का बगीचा बेंगलुरु को कहा जाता है, जबकि बगीचों का शहर कपूरथला को कहा जाता है। ये भी नोट कर लीजिएगा, आपकी क्वेश्चन ऐसे आ जाए, बगीचों का शहर किसे कहा जाता है? कपूरथला है। और भारत का बगीचा या बात करें भारत का उद्यान तो वो क्या है आपका? बेंगलुरु है। तो आपको पता होना चाहिए, काफी बार क्वेश्चन ऐसे आ जाता है बोकारो का संबंध किससे है, तो आपको पता होगा इस्पात संयंत्र है बोकारो में। राउरकेला में भी इस्पात संयंत्र और दुर्गापुर में भी। बोकारो वाला क्वेश्चन कई बार आ चुका है। बोकारो का, बोकारो किसके लिए प्रसिद्ध है? चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपकी स्क्रीन के सामने। फिर हमारा टॉपिक शुरू होगा, तो क्लास के अंत तक बने रहेगा और कमेंट करके भी जरूर बताइएगा आप कितने क्वेश्चन राइट हुए। भारत के किस राज्य की साक्षरता दर सर्वाधिक है? तो आप सबको पता होगा भारत के किस राज्य की साक्षरता दर सर्वाधिक है। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी सही जवाब दे पाते। तो वो होगा दोस्तों केरल। केरल की भारत में साक्षरता दर सर्वाधिक है। और न्यूनतम बात करें साक्षरता दर तो आप सबको पता होगा, जल्दी से कमेंट करके जरूर बताएगा। अब बात कर लेते हैं हमारा ये वह मॉक टेस्ट जिसमें हमने पंद्रह क्वेश्चन इंक्लूड किए थे। अब बात करेंगे हम किसके बारे में, हमारा टॉपिक वाइज जो सिलेबस चल रहा है उनमें आज हमारा टॉपिक रहेगा, क्या रहेगा दोस्तों, प्रमुख व्यक्तियों के उपनाम। तो एक बार प्रमुख व्यक्तियों के उपनाम शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात करना चाहूँगा, आप जल्दी से कमेंट करके बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए, ताकि हम जान पाए आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए। चलिए बताने की कोशिश करिएगा आपका स्कोर हम जान पाए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों प्रमुख व्यक्तियों के उपनाम का हम अध्ययन करेंगे। बहुत ही शानदार क्लास अब भी होने वाली है, तो क्लास को एक बार जितने भी विद्यार्थी अभी तक लाइव है क्लास को लाइक कर दो ताकि हमारा भी मनोबल बढ़ता रहे। जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, आप लाइक करना काफ़ी सारे विद्यार्थी भूल जाते हैं और कईयों को डिसलाइक वाले पे भी दब जाता है बटन, तो वो भी लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, यदि हम बात करें तो मैं आपको बताता जाऊंगा, इनकी बात करें उपनाम, ये उपनाम किसने दिया था ये साथ साथ आप कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो आपका भी आज कमेंट करने के लिए अभ्यास हो जाएगा। मैं कहूँगा जैसे विश्व कवि या बात कवि कवि गुरु या कहे गुरुदेव, तो आपको बताना ये उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर की है। किसकी है? रविंद्रनाथ टैगोर की है। लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर को दी किसने थी ये आपको कमेंट करके जल्दी जल्दी बताना है, ताकि आपका भी हम आप जैसे मान लो कमेंट करते रहिए बीच बीच में कोई आपकी भी थोड़ी अभ्यास हो जाएगा। तो बताइएगा गुरुदेव आपको पता है काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है, गुरुदेव किसे कहा जाता है? रविंद्रनाथ टैगोर को कहा जाता है, आपको पता होगा।
चलिए दोस्तों अब एक क्वेश्चन मैं आपसे यहाँ पूछ लेता हूँ। रविंद्रनाथ टैगोर को हम बात करें तो इसकी प्रसिद्ध हम बात करें तो कृति या बात करें इसका मतलब प्रसिद्ध पुस्तक की बात करें तो वो कौन से, आप कमेंट करके बताइएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थियों को पता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अब बात कर लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये आपको पता होना चाहिए, काफ़ी बार एग्जाम में आ भी चुका है, ये बहुत बार आ चुका है। राष्ट्र कवि आपको पता है किसे कहा जाता है, मैथिली चरण गुप्त को कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं राष्ट्रपिता कह दो, महात्मा कह दो, या हम बात करें नेगेड फकीर या कहे नंगा फकीर, आपको पता है मोहनदास करमचंद गांधी है, उनको कहा जाता है। इनका जन्मदिन भी आपको ध्यान रखना चाहिए दो अक्टूबर को। और आपको पता है दो अक्टूबर के दिन हम बात करें तो स्वच्छता जयंती, स्वच्छता अभियान के रूप में प्रारंभ किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी ने, ठीक है। चलिए आगे बात करें तो ये नोट कर लीजिएगा आप कॉपी में, या आपको इसकी पीडीएफ फ्री में टेलीग्राम पे मिलेगी, टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना। अगला लोकमान्य आपको पता है बाल गंगाधर तिलक का उपनाम है, और नेताजी आप सबको पता है सुभाष चंद्र बोस का नाम है। देशबंधु काफी बार एग्जाम में आ चुका है, देशबंधु किसे कहा जाता है, चित्तरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं भारत की कोकिला, काफी बार आ चुका है। भारत की कोकिला किसे कहा जाता है, भारत कोकिला, ये कही भारत की कोकिला सरोजनी नायडू। अब जल्दी से कमेंट करके बताइएगा सरोजनी नायडू किसके लिए प्रसिद्ध है, ये बात आपको कमेंट करके बताना है। अब बात कर लेते हैं राजा जी किसे कहा जाता है, चक्रवर्ती राम राजगोपालाचारी को क्या कहा जाता है, राजा जी कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं लोकनायक कौन है, आप सबको पता है जयप्रकाश नारायण है। लोकनायक कौन है, जयप्रकाश नारायण है। और अभी बताया था ऊपर भी आपके आया था क्या, जल्दी से देख लीजिए क्या है, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक है। और लोकनायक की बात करें तो आपको पता होगा जयप्रकाश। अब बात कर लेते हैं अगला है महामना, काफी बार एग्जाम में आ चुका है महामना, आपको पता है मदन मोहन मालवीय। महामना किसे कहा जाता है, मदन मोहन मालवीय को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला बात कर लेते हैं चाचा, आपको पता है जवाहरलाल नेहरू को कहा जाता है। चाचा किसे कहा जाता है, जवाहरलाल नेहरू को कहा जाता है। शांति पुरुष आप सबको पता होना चाहिए किसे कहा जाता है, शांति पुरुष आपको पता है लाल बहादुर शास्त्री को कहा जाता है, ये भी नोट कर लीजिएगा। पंजाब केसरी शेर ए पंजाब, चलिए मैं थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ। अब बात कर लेते हैं शांति पुरुष आपका लाल बहादुर शास्त्री हो ही गया। अब बात कर ले पंजाब केसरी, काफी बार आ चुका है शेर ए पंजाब, नोट कर लीजिएगा शेर ए पंजाब किसे कहा जाता है, लाला लाजपत राय को कहा जाता है। अब एक क्वेश्चन आपको कमेंट करके बताना है शेर ए राजस्थान किसे कहा जाता है, क्योंकि मैं राजस्थान से हूं तो एक क्वेश्चन राजस्थान से जो भी विद्यार्थी यहाँ देख रहे हैं तो उनको कमेंट करके बताना है शेर ए राजस्थान किसे कहा जाता है। चलिए दोस्तों ये कमेंट के लिए आज का कमेंट बॉक्स में बताने के लिए क्वेश्चन रहेगा। अगला है गुरुजी, गुरुदेव तो आप सबको पता है रविंद्रनाथ टैगोर को कहा जाता है। गुरुजी आपको पता होना चाहिए एम एस गोवलकर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए एम एस गोवलकर को, गोवलकर को कहा जाता है। अब इसका फुल फॉर्म भी आप याद रख सकते हो, माधवराव सदाशिवराव, ठीक है, ये भी नोट कर सकते हो आप इसका फुल फॉर्म कहे तो यानी एमएस का, ठीक है। अगला है भारत का शेक्सपियर, काफी बार मैंने बहुत बार ये क्वेश्चन बता दिए, काफी बार एग्जाम में आ भी चुका है। महाकवि कालिदास, आपको पता है कालिदास की एक प्रसिद्ध रचना है मेघदूत, जो कि बार बार आपको पता है एग्जाम में आ जाता है। मेघदूत किसकी रचना है, तो आप ध्यान रखिएगा कालिदास की है। और आपको पता है नाटक शाकुंतलम, वो भी ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों अगला बढ़ते हैं, अगला जो कि बेहद इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए, लोह पुरुष, भारत का लोह पुरुष हम बात करें तो सरदार की उपाधि भी आपको पता है वल्लभ भाई पटेल को दी गई है, सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारत का बिस्मार्क काफी बार एग्जाम में आ चुका है, लोह पुरुष कह दो या भारत का बिस्मार्क कह दो, वो है सरदार वल्लभ भाई पटेल। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी, एक बार कमेंट करके बताइएगा। चलिए आप आगे बढ़ते हैं। अब अगला आपका है लोहा महिला, लोहा महिला या कहे आयरन लेडी भारत की, वो है कौन है, इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी आप नोट कर लीजिएगा। चलिए आप आगे बढ़ते हैं। अगली बात करें कश्मीर का अकबर, कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है, आपको पता है जेल, जेल उल आबदीन को कहा जाता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं तूती ए हिंद, ये किसे कहा जाता है, अमीर खुसरो को कहा जाता है, नोट कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन भी काफी बार रिपीट हो चुका है। भारत का नेपोलियन, बहुत बार मैं कह रहा हूँ एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, भारत का नेपोलियन, ये आप नोट कर लीजिएगा, समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किसे कहा जाता है, समुद्रगुप्त को। चलिए आगे बढ़ते हैं। आधुनिक मीरा काफी बार क्वेश्चन आ चुका है, आधुनिक मीरा की उपाधि किसे दी गई है, महादेवी वर्मा को दी गई है। Grand old man of India Dada Bhai Naoroji, काफी बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं सीमांत गांधी, सीमांत गांधी का भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। सीमांत गांधी खान अब्दुल गफार खान को कहा जाता है, ठीक है, खान अब्दुल गफार खान, गफार खान, ठीक है। अब बात कर लेते हैं लेडी विद द लैंप, तो आपको पता होना चाहिए फ्लोरेंस नाइटिंगेल, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हम बात करें दीनबंधु, दीनबंधु याद रखिएगा, देशबंधु, दीनबंधु, मैंने देशबंधु बता भी दिया ऊपर। दीनबंधु आपको पता है सी एफ एन्यूज को कहा जाता है, ठीक है। आपको पता होगा बंगबंधु किसे कहा जाता है, शेख मुजीबुर रहमान को कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं फ्यूहरर किसे कहा जाता है, एडोल्फ हिटलर को कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं स्वामी विवेकानंद, आपको पता होगा स्वामी विवेकानंद के बचपन का नाम नरेंद्र दास दत्त था, वास्तविक नाम ये था, आपको पता है उसका नाम स्वामी विवेकानंद कर दिया गया था, ठीक है। बाद में उपनाम ही कहेंगे ये, ठीक है। विवेक उसमें ज़्यादा होने के कारण स्वामी विवेकानंद उसका नाम आगे चलकर पड़ा था। स्वामी विवेकानंद ने आप सबको पता है रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, ये भी एग्जाम में काफ़ी बार आ चुका है। गरीब नवाज आपको पता है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। अब बात कर लेते हैं हॉकी के जादूगर, नोट कर लीजिएगा ये क्वेश्चन आर्मी में कम से कम 20 बार आ चुका है। हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है, मेजर, मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़े। अब बात कर लेते हैं, यदि हम बात करें तो लिटिल मास्टर किसे कहा जाता है, सुनील गावस्कर को कहा जाता है, नोट कर लीजिएगा, बढ़िया क्वेश्चन है। अब बात कर लेते हैं अगला, भारत का मैकियावेली, तो आपको पता है चाणक्य को कहा जाता है। भारत पुनर्जागरण के जनक, ये भी आपको नोट कर लेना चाहिए, राजा राम मोहन राय है, उनने किसकी स्थापना की थी, ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब बात कर लेते हैं भारत के कांट, हम बात करें भारत के कांट, तो नागार्जुन को कहा जाता है। और शहीद ए आजम काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा देने वाले सरदार भगत सिंह को क्या कहा जाता है? शहीद ए आलम कहा जाता है। चलिए दोस्तों, ये थी आज की क्लास, आपको कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताएगा। उम्मीद करता हूँ क्लास आपको बहुत पसंद आई है। क्लास पसंद आई तो लाइक वाले बटन दबाना मत भूलिएगा। जल्दी से एक बार सभी विद्यार्थी लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके भी बता दीजिएगा आज की क्लास आपको कैसी लगी। उम्मीद करता हूँ क्लास आपको पसंद आई होगी। क्लास पसंद आई तो क्लास को लाइक करके जाइए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और उनको बताइए कि रेगुलर आर्मी की सारे सब्जेक्ट की लाइव क्लास हम प्रोवाइड करें। आपको कहीं मैथ नहीं मिल रही, कहीं की कुछ नहीं मिल रहा है, तो आपके लिए मैथ, जीके, जीएस सब की क्लास यहाँ टॉपिक वाइज चल रहा है, तो क्लास जरूर लीजिएगा। और जो भाई चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ रेगुलर क्लास लग रही है। चलिए दोस्तों, ये थी आज की क्लास, उम्मीद करता हूँ पसंद भी आई है और आप लाइक करके भी जाओगे। चलिए दोस्तों, आज की क्लास में इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।